जमशेदपुर पोटका सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के एक एएनएम कोरोना वैक्सीन का पूरा टीका लेने के बाद भी निकली कोरोना पॉजिटिव। हालांकि 30 जनवरी 2021 को एएनएम द्वारा पहला टीका तथा 1 मार्च 2021 को दूसरा टीका लेने के बाद एएनएम कोरोना पॉजिटिव हुई है। मामले के संबंध में बताया जा रहा है कि एएनएम को आइसोलेशन कर दिया गया है। वहीं पति एवं पुत्र की कोरोना की जांच की गई तो इन दोनों को कोरोना नेगेटिव पाया गया है। साथ ही साथ टीम द्वारा वैक्सीनेशन कैंप में पिछले 10 दिन पहले कार्य भी कर चुकी हैं, मगर जैसे ही उन्हें फीवर होने का एहसास हुआ उन्होंने स्वयं को कोरोना टेस्ट की। इसके बाद कोरोना पॉजिटिव का मामला सामने आते ही सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की प्रभारी डॉक्टर मृत्युंजय धावड़िया द्वारा मामले को गंभीरता से लेते हुए स्वास्थ्य केंद्र के सभी स्वास्थ्य कर्मियों को कोरोना की जांच कराई जा रही है। इनका कहना है कि कोरोना वैक्सीन लेने के बाद यदि कोई कोरोना पॉजिटिव होता है तो उसमें कोरोना वायरस के बहुत कम लक्षण पाए जाते हैं। जमशेदपुर से शिवशंकर शाह की रिपोर्ट।
30 जनवरी को यहाँ वैक्सीनेशन शुरू हुआ CSC Potka में। तो हेल्थ कर्मी जितना था सबको वैक्सीनेशन दिया गया उस दिन। उस ANM भी वैक्सीनेशन किया गया तो उस ANM को। और उसका सेकेंड डोज लिए हैं 1 मार्च को, और 27 मार्च को उनको लगा कि उनका हस्बैंड का एक्चुअली तबीयत ख़राब था, फीवर आ रहा था, तो अभी कर लिए हैं कि देखते हैं कि हस्बैंड का उसका अपना रैपिड एंटीजन टेस्ट किट से कर लिया गया था। तो उसको डाउट हुआ उसको कि फेंट लाइन आ रहा था अपना, तो उनको हम बुलाए यहाँ CHC Potka में, मतलब टूनेट में करवाइए हम देखते हैं। तो टूनेट में 29 तारीख को उसका रिजल्ट आया। तब तक उसको आइसोलेशन करके रखा गया था होम आइसोलेशन में कि आपका रिजल्ट आने दीजिए, उसके बाद ही आप निकलिएगा। तो 29 तारीख को रिजल्ट आ गया और 29 तारीख को उनका हस्बैंड का तबीयत और बिगड़ गया। टेलको हॉस्पिटल में आए हुए थे। तो टेलको हॉस्पिटल में वो लोग का रिपोर्ट का ज़रूरत था। उस समय रिपोर्ट टूनेट दिखाने के बाद भी उनका हस्बैंड को नहीं माना वो लोग। तो अभी जो है उनका हस्बैंड को टेलको हॉस्पिटल का आइसोलेशन वार्ड में उनको रखा गया, फिर उनका RT-PCR होगा। और अभी ANM जो है होम आइसोलेशन में है, उनका एक बेटा है, उनका भी जांच किया गया था, वो नेगेटिव है, उनका हस्बैंड भी नेगेटिव है। और अभी जितना हेल्थ स्टाफ है हम लोग का, अभी फिर से हम लोग टेस्टिंग शुरू कर दिए हैं ताकि यहाँ रोज़ मरीजों के साथ यहाँ संपर्क में आ रहा है, तो अभी अभी ज़रूरी हो गया है। तो आज कुछ ANM का आज करवा दिया गया है, कल CHO लोग को बुलाए हैं। ऐसा करते करते सबका हम लोग रीटेस्ट हम लोग अभी कर रहे हैं।